प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे चमक की अद्भू चमक की चमक और अद्भू चमक में एक फर्क है चमक वो होती है जो आपका चेरा बहुत साफ सुत्रा दिखे और चमके लेकिन अद्भू चमक वो होती है जिसको रेडियंस कहते है आभा कहते है कि एका इसी इनर्जी आपके पास से रिलीज हो कि वहाँ आपकी तरफ लोगों को आकर सिद करे आपकी बात पे लोगों को ध्यान देने को बात दे करे हम आपको बताएंगे उस अद्बूत चमक के लिए बहुत अचूप घरेलो नुसका जो कि आप अभी अगर सुन रहे हैं और अभी आपके पास दो चीजे घर पे मौजूद हैं तो आप अभी उसको बना सकते हैं बहुत अचूप नुसका है साथियो अद्बूत नुसका है ये आपकी स्किन पे रेडियन्स लाने का और जब रेडियन्स आएगी आभा फैलेगी तो वहाँ जो खुबसूर्ती होगी वहाँ पूरे महुले, पूरे सहर पूरे प्रदेश, पूरे देश और बिदेश सब में आपको चमक लाएगी मैं आपको भरूसा थोड़ा ज़्यादा दिला दे रहा हूँ भरूसे पर खरा भी उतरेगा हमारा नुस्का आप इसको कर सकते हैं या हज़ारों साल पुराना नुस्का है हज़ारों साल पुराने और सदियों से बना नुस्का है और यहाँ आपको बहुत ही चमकदार और आभा जो सूर्य की आभा होती है उस तरह की उर्जा आपसे आपमे रेडिएट करने में सक्षम है हम आपको बताते हैं अचूपनुस्का रेडियंस का आपके चेहरे पर आभा का आपके चेहरे पर अद्भूत चमक का बहुत ही असान नुस्का पेश है आपके सामें ये साथियों एक ऐसा अद्बुत नुकसा है जो एजिप्ट के महरानी किलियोपेट्रा भी करा करती थी किलियोपेट्रा का ये सीक्रेट है मैं अभी देख रहा था गूगल करा था यहां Cleopatra जो इजिप्ट की रानी थी उसके खुबसूर्थी जिसको सबसे खुबसूरत औरतों में दुझ्या की सुमार करा जाता है यहां इसकी खुबसूर्ती का सीक्रेट था है तो ढून के लागा हूं आपके लिह हनुस्था कि यहाँ आप पे काम करें और आपके मन की इच्छा को पूरा करें आपको साथियों कुछ जादा नहीं करना है आपको लहसुन यानि गारलिक लेना है आप बारा से पंदरा गारलिक के जवे जो होते हैं कि तीन लहसुन में मुझे लगता है दो लहसुन में दो गार्लिक में निकल आएंगे आप 15 उसकी ले लिजे गार्लिक की उनको आप बहुत पतला पतला काथ लीजे पहले दो लीजे फिर उसको काथ लीजे या क्रश कर लीजे फिर आप एक एयर टाइट कंटेनर लीजे उसमे आप 200-300 ग्राम शहद ले लिजे उस शहद में आप इस लहसुन को डाल दीजे इस गार्लिक को डाल दीजे इसको आप एयर टाइड बन कर दीजे इसको आप एक हफ्ता अंधेरे वाली जगां पर रखा रहें दीजे कुछ न करिए उसको देखिए भी मत आधे एक हफ्ते में य तो रहते हैं कि अगुछन साल म度रारा सकते हैं अधारा साल तक के एक चबारों रोग सपलब शहता है यह यह शाय कुछनल हैजे पर आप 15 जम के सब्सक्राइब देखिए और जो एड़ेट्स हैं वो दो जवाई एक दिन में ले सकते हैं, दो लिट कारलिकी एक दिन में ले सकते हैं इसको आप एक महिना करें एक महिने में आपके चेरे पे वहाँ अधभुत आभा सूर्य की अधभुत आभा आ जाएगी कि आप का आकरसन सव गुना बढ़ जाएगा इसको करके देखिए और मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्यों होगा ऐसा साथियों इसलिए होगा यह आप में अधभुत चमक इसलिए आएगी, आभा इसलिए आएगी क्योंकि शहद से बढ़िया आपकी स्किन का मॉस्चराइजर कोई नहीं है शहद में पाइनो सेम्बीन नाम का कमपाउंड पाया जाता है यहाँ पाइनो सेम्बीन स्किन का सबसे बेतर मॉस्चराइजर है यहाँ आपकी स्किन को मॉस्चराइज करेगा और गालिक में साथियों लेसुन में कॉपर बहुत पाए जाता है कॉपर आपके कोलाजन प्रोटीन को बाइंड करके स्किन को टाइट करता है कॉपर में ऐलीसिन नाम का एक कंपाउंड होता है जो ऐलीसिन बनाता है तो यहाँ जो ऐलीन नाम का कंपाउंड है यहाँ आपके चेरे पे वाद बुद्ध काम करेगा जो इजिप्ट के महरानी किलिओ पेटरा भी करा करती थी यहाँ उसका इजिप्ट के महरानी की खुब्सूर्ती का सीख्रेट है उसका रहस है, यहाँ इतिहास में इंगित है, दर्ज है साथियों यहां पर हम आपको एक शहद के बारे पर तत्थे बतारा चाहेंगे आपको यकीन नहीं होगा 0.45326 kg यानि की एक पॉंड यानि की लगभग आधा लीटर शहद को बनाने के लिए साथ हजार मदुमक्या, 60,000 हनीबीज, 55,000 माइल्स, 55,000 माइल्स ट्रेवल करती है दो मिलियन फूलों का जो है वहार रस को जब वो नेक्टर को लेती हैं और प्रोसेस करती है तब जाके आपको एक पॉंड यानि लगभग आदा किलो शहद मिलता है तो किसी की इतनी मेहनत अगर आपको एक चमच में मिली जा रही है तो उसको उप्योग करना समझदारी है और ना उप्योग करना समझदारी नहीं है तो आप इसका उप्योग करिए, आपको लाब होगा आप इस नुश्के को करिए साथियों और अपनी चमक के विशय में आपको क्या experience हुआ 15 दिन में हमको comment portion में लिखके बताईए हमें अपनी मिहनत सफ़रोटी नजर आएगी अगर आपके मन में कोई query हो तो आप हमारे WhatsApp नमबर पर अपनी query को WhatsApp कर सकते हैं कोशिस करेंगे आपकी बात का संतोष नक्यवाब दे पाएं जैसा निवेदन मैं आपसे करता हूँ कि अगर आपका या वीडियो आपको अच्छा लगा हो आपको इन उसका आसान लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए अपने चैनल को आपने सब्सक्राइब कर रहा होगा आपने मित्रों को सब्सक्राइब करने को प्रेडित कीजिए और बेल आइकर नोटिक्वेशन क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो योहीं प्राप्त करते रहिए आपका साथियों हमारे साथ इती देर वक्त गुजारने और भरोसा करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद डाक्टर उमंखन्ना हुम्यों पैथि क्लिनिक दुआ करता है कि आप हमेशा चमकते रहें आकर्सन का केंद्र बने रहें और आपके मुखपंडल से आपके सरीर से ऐसी आभा निकलती रहें कि आप जिदर से गुजार जाएं लोग आपको याद रखें आपका जीवन सुभ हो आपका दिन सुभ हो आपका मन खुश हो ऐसी हम लोग कामना करते हैं धन्यवाद कर दो आपका जाएं सुभ हो आपका vern कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो